सेयुक तरब अमीरात में एक नई नवेली दुलहन ने हनीमून से लोटने के बाद अपने पती को तलाग देने की अरजी लगाई है खलीज टाइम्स के मुताबिक महिला ने पती पर आरोप लगाया कि वो बहुत ही कंजूस आदमी है अब उधभी कोर्ट में तलाग की अरजी में बताया गया है कि महिला का पती इरानी है हनीमून के दौरान उसने कंजूसी दिखाई महिला ने दावा किया कि पूरे हनीमून के दौरान उसके पती ने सारे बिल उससे भरवाएं इसमें राशन, पानी और बिजली के बिल भी शामिल थे, जबकि उसने एक भी पैसा खर्च नहीं किया महिला ने तलाक लेने के बाद हनीमून पर खर्च किये सारे पैसे का भुपतान करने को भी कहा है महिला के वकील ने बताया कि पत्नी से 13 साल छोटे पती ने हनीमून की शुरुआत में ही सारे बिल पती के नाम करवा दिये थे उसने वजह बताई कि उसके सारे पसनल डॉक्यूमेंट को गए थे इसलिए उसने सारे सर्विसेस के बिल पत्नी के नाम आये महिला ने ये भी बताया कि उसने ही घर का सारा फनीचा खरीदा था शाध हाने के बाद ही पती में उसे तरजी देना बंद कर दिया था शाधी टूपने की ये सब वजह महिला ने बताई है